नेक्स्ट टॉपिक हमारे पास है activity 4.10। हमारी साइंस के बुक के अंदर जो activity 4.10 है उसे हमने डिस्कस करना है। चलो स्टार्ट करते हैं, फर्स्ट पॉइंट पे आते हैं। Take about 10 ml of water each in two test tubes. देखो फर्स्ट पॉइंट में आपको ये बोला जा रहा है कि आपने दो टेस्ट ट्यूब लेनी है और दोनों टेस्ट ट्यूब्स के अंदर स्मॉल क्वांटिटी के अंदर आपने वाटर को लेना है। चलो पहले फर्स्ट पॉइंट कंप्लीट कर देते हैं। तो ये हमारे पास पहली टेस्ट ट्यूब है और ये हमारे पास दूसरी टेस्ट ट्यूब है। दोनों टेस्ट ट्यूब्स के अंदर हमने स्मॉल क्वांटिटी के अंदर वाटर को ले लिया है, अप्रोक्सीमेटली 10 ml। अब सेकंड पॉइंट पे आते हैं। Add a drop of oil, cooking oil to both the test tubes and label them as A and B. अब दोनों के दोनों टेस्ट ट्यूब्स के अंदर आपने स्मॉल क्वांटिटी के अंदर ऑयल ऐड करना है और फिर इन टेस्ट ट्यूब्स के आपने लेबलिंग भी कर देनी है, ए और बी के लेबल लगा देते हैं। तो ठीक है, वाटर तो पहले से ही था, हमने दोनों के दोनों टेस्ट ट्यूब्स के अंदर ऑयल भी ऐड कर दिया और लेबल तो हमने पहले लगा दिया था। ये वाली जो टेस्ट ट्यूब है इसके ऊपर ए का लेबल लगा देंगे और ये वाली जो टेस्ट ट्यूब है इसके ऊपर बी लिख के चिपका देंगे। तो अब हमारे टेस्ट ट्यूब्स के अंदर दो चीज़ें हैं, एक तो वाटर है और साथ में ऑयल है। अब आपको ये पता है ना, oil and water do not mix. जो ऑयल है वो वाटर के अंदर डिसॉल्व नहीं होता, क्योंकि जो वाटर है ना उसके जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो पोलर होते हैं, लेकिन ऑयल के जो मॉलिक्यूल्स हैं वो पोलर नहीं होते, वो नॉन पोलर मॉलिक्यूल्स होते हैं। इसी रीजन की वजह से ऑयल वाटर के अंदर डिसॉल्व नहीं होता। एक बार मैं आपको एक्टिविटी कंप्लीट करवा दूं, उसके बाद फिर मैं आपको इस इस बात को भी और डिटेल में एक्सप्लेन कर दूंगा कि पोलर मॉलिक्यूल्स के अंदर पोलर मॉलिक्यूल्स ही डिसॉल्व हो पाते हैं, जिनकी सिमिलर करैक्टरिस्टिक्स होती है ना, वो ही लिक्विड्स आपस में एक दूसरे के अंदर डिसॉल्व हो पाते हैं। वाटर और ऑयल आपस में एक दूसरे में डिसॉल्व नहीं होते। तो जब आप ऑयल डालोगे ना तो ऑयल की आपको अलग अलग लेयर्स नजर आएंगी। जो ऑयल है ना उसकी डेंसिटी कम होती है, वो हल्का होता है। जो वाटर है उसकी डेंसिटी ज़्यादा होती है, तो नीचे वाटर होगा, ऊपर ऑयल की लेयर होगी। तो आपको नजर आ रहा होगा ऊपर की तरफ ऑयल की लेयर होगी, नीचे की तरफ वाटर होगा। ऑयल हल्का होता है, उसकी डेंसिटी कम होती है, इसलिए वो ऊपर होगा। वाटर भारी होता है तो वाटर की डेंसिटी ज़्यादा होती है, इसलिए वो नीचे होगा। क्लियर हुआ? नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं। To test tube B add a few drops of soap solution. ये जो बी वाली टेस्ट ट्यूब है ना, इसी के अंदर हमने सोप सॉल्यूशन को भी डालना है। जो पहले वाली टेस्ट ट्यूब है उसमें सिर्फ दो चीजें हैं, वाटर है और ऑयल है। आपको अलग अलग नजर भी आ रहे होंगे, ऊपर ऑयल की लेयर होगी, नीचे वाटर की लेयर होगी। ये जो दूसरी टेस्ट ट्यूब है, टेस्ट ट्यूब बी, इसके अंदर अब तीन चीजें हो गई हैं, वाटर भी है, ऑयल भी है और साथ में सोप सॉल्यूशन को भी इसके बीच में ऐड कर दिया। इतना क्लियर हो गया। नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं।
Now shake both the test tubes vigorously for the same period of time. अब आपने दोनों के दोनों टेस्ट ट्यूब्स को ना अच्छे से शेक करना है। शेक करने की वजह से अंदर के जो कॉन्टेंट्स हैं ना वो आपस में काफ़ी अच्छे से मिक्सअप हो जाएंगे और दोनों के दोनों टेस्ट ट्यूब्स को सेम टाइम के लिए शेक करना है। तो दो मिनट्स के लिए ना आप अच्छे से इसको शेक करो टेस्ट ट्यूब को, ताकि अंदर के जो कॉन्टेंट्स हैं वो आपस में अच्छे से मिक्स हो जाएं। नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं। Can you see the oil and water layers separately in both the test tubes immediately after you stop shaking them? Next point में आपसे ये पूछा जा रहा है कि शुरू में तो ऑयल और वाटर के लेयर्स आपको सेपरेट सेपरेट नजर आ रही होंगी। जब आप अपने स्कूल के अंदर केमिस्ट्री लैब में ये एक्सपेरिमेंट करोगे ना, तो वाटर डालने के बाद जब आप ऑयल को डालोगे तो आपको नजर आएगा कि जो ऑयल की लेयर है वो अलग है, वाटर नीचे अलग है। लेकिन जब आपने शेक किया, शेक करने के बाद जैसे ही आप रुके, उस समय अगर आप देखोगे ना तो आपको वाटर और ऑयल की सेपरेट लेयर्स इनिशियली नजर नहीं आएंगी। देखो ध्यान से देखो, क्वेश्चन में पूछा क्या जा रहा है, can you see the oil and water layers separately in both the test tubes immediately after you stop shaking. जब आप शेक करना बंद करोगे ना, एकदम से उसके बाद आपको वाटर और ऑयल की अलग अलग लेयर्स नजर नहीं आएंगी, क्योंकि आपने काफी देर तक अच्छे से शेक किया था ना, जिसकी वजह से ऑयल और वाटर के जो ड्रॉपलेट्स हैं वो रैंडमली अब इसके अंदर प्रेजेंट है। थोड़ा टाइम लगेगा उनको सेपरेट होने में, एकदम से वो सेपरेट नहीं हो, हो जाएंगी। नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं। Leave the test tubes undisturbed for some time and observe. Does the oil layer separate out? In which test tube this happens first? अब नेक्स्ट पॉइंट में आपको ये बोला जा रहा है कि शेक करने के बाद दोनों के दोनों टेस्ट ट्यूब्स को आप थोड़ी देर के लिए छोड़ दो, अनडिस्टर्ब छोड़ दो। जब आप दोनों के दोनों टेस्ट ट्यूब्स को ऐसे ही रख दोगे ना, तो धीरे धीरे ऑयल और वाटर के जो लेयर्स हैं एक दूसरे से सेपरेट होना स्टार्ट हो जाएंगी। मतलब ऑयल के जो मॉलिक्यूल्स हैं ना वो धीरे धीरे ऊपर की तरफ आना स्टार्ट करेंगे और फाइनली ये होगा कि ऑयल और वाटर की अलग अलग लेयर्स आपको एकदम क्लियर नजर आने स्टार्ट हो जाएंगी। ऑयल की डेंसिटी कम होती है, वो हल्का होता है, वाटर की डेंसिटी ज़्यादा होती है, वाटर भारी होता है, तो वाटर नीचे होगा, जो नीचे वाली लेयर है वो वाटर की होगी और जो ऊपर वाली लेयर है वो ऑयल की होगी। लेकिन दोनों टेस्ट ट्यूब्स के अंदर सेम टाइम नहीं लगेगा। ये जो पहली वाली टेस्ट ट्यूब थी ना, जिसमें सिर्फ वाटर और ऑयल था, इसके अंदर ऑयल और वाटर के लेयर्स काफी जल्दी सेपरेट आउट हो जाएंगे। लेकिन जो दूसरी टेस्ट ट्यूब थी उसके अंदर आपने सोप सॉल्यूशन को भी तो ऐड किया हुआ था, जिसकी वजह से यहां पे दूसरी वाले टेस्ट ट्यूब के अंदर ऑयल और वाटर के लेयर्स इवेंचुअली तो सेपरेट आउट हो जाएंगे, लेकिन इनको सेपरेट आउट होने के अंदर टाइम काफी ज्यादा लगेगा। जो पहली वाली टेस्ट ट्यूब है ना, उसके अंदर ये लेयर्स जल्दी एक दूसरे से सेपरेट आउट हो जाएंगी, इसके अंदर टाइम थोड़ा सा ज्यादा लगने वाला है। तो यही इसका आंसर है। Yes, the oil layer separate outs. Oil की जो लेयर है वो तो सेपरेट आउट हो जाएंगे, नीचे वाटर की लेयर होगी, ऊपर ऑयल की लेयर होगी।
It happens first in test tube A. जो पहले वाले टेस्ट ट्यूब है उसके अंदर ये जल्दी हो जाएगा, इस वाले टेस्ट ट्यूब में थोड़ा सा टाइम लगेगा। जो सोप सॉल्यूशन है ना वो वाटर में डिजॉल्व हो जाता है, तो इसके अंदर नीचे जो लेयर है वो वाटर प्लस सोप सॉल्यूशन है, ऊपर फिर ऑयल की लेयर होगी। <clears throat> एक बात आपको और समझानी थी कि ये polar molecule, non polar molecules, ये सब क्या होते हैं। देखो जो पोलर लिक्विड्स होते हैं ना उनके अंदर दूसरे पोलर लिक्विड्स बड़ी आसानी से डिजॉल्व हो जाते हैं। जो वाटर और ऑयल है ना वो दोनों आपस में एक दूसरे के अंदर डिजॉल्व नहीं होते। जो ऑयल है वो वाटर में डिजॉल्व नहीं होता, लेकिन वाटर तो बहुत अच्छा सॉल्वेंट है, बाकी सारे सब्सटेंसेस, बहुत सारे सब्सटेंसेस तो वाटर में डिजॉल्व हो जाते हैं। ऑयल अब क्यों डिजॉल्व नहीं होता वो हमने समझना है। जो वाटर है ना वो पोलर मॉलिक्यूल है, वाटर के जो मॉलिक्यूल्स हैं वो पोलर होते हैं। वाटर का फॉर्मूला होता है ना एच टू ओ, इसमें हाइड्रोजन के दो एटम्स होते हैं, ऑक्सीजन का एक एटम होता है। तो ये देखो ये नीचे हाइड्रोजन के दो एटम्स को रिप्रेजेंट किया हुआ है और ये ऊपर ऑक्सीजन का एटम है जिसके ऊपर नेगेटिव चार्ज है। जो हाइड्रोजन के एटम्स है उनके ऊपर पॉजिटिव चार्ज होता है। तो ये अपना वाटर का मॉलिक्यूल बनाया हुआ है। और ये जो एच सी एल है ये भी पोलर होता है, ये भी पोलर मॉलिक्यूल्स होते हैं इसके भी। इसके अंदर एच के ऊपर ये पॉजिटिव चार्ज होता है, सी एल के ऊपर नेगेटिव चार्ज होता है। पोलर लिक्विड्स, पोलर लिक्विड्स के अंदर डिसॉल्व हो जाते होते हैं। एच सी एल को, हाइड्रोक्लोरिक एसिड को अगर आप वाटर में डालोगे ना तो अच्छे से डिसॉल्व हो जाएगा। कैसे डिसॉल्व होता है उसे समझते हैं। जब आप एच सी एल को वाटर के बीच में डालोगे, ये एच सी एल था, आपने इसको वाटर के बीच में डाला तो ये एच सी एल के मॉलिक्यूल को चारों तरफ से वाटर के जो मॉलिक्यूल्स है ना वो घेर लेंगे। तो देखो ये वाटर मॉलिक्यूल है, ये भी वाटर मॉलिक्यूल है, ये भी वाटर मॉलिक्यूल है, ये वाटर मॉलिक्यूल है, ये भी वाटर मॉलिक्यूल है, ये भी वाटर मॉलिक्यूल है। तो एच सी एल के मॉलिक्यूल को चारों तरफ से वाटर के मॉलिक्यूल्स ने घेर लिया है। अब आप ध्यान से देखना, जरा चार्जेस की तरफ ध्यान दो। ये सी एल नेगेटिव, यहाँ पे नेगेटिव चार्ज है ना, नेगेटिव चार्ज के साथ ये पॉजिटिवली चार्ज आयंस आके अटैच हो जाते हैं, और ये एच पॉजिटिव, पॉजिटिव वाले के साथ ये नेगेटिव वाले के हिसाब से आके अटैच हो जाएंगे। अभी जो वाटर मॉलिक्यूल्स है ना, ये सी एल नेगेटिव इस वाले हिस्से को इस तरफ खींचते हैं, और ये वाले जो वाटर मॉलिक्यूल्स हैं ये इस एच पॉजिटिव वाले पार्ट को इस तरफ खींचते हैं, जिसकी वजह से थोड़े टाइम के बाद ये सेपरेट आउट हो जाएगा। इसी रीजन की वजह से जो एच सी एल है ना उसको जब पानी के अंदर डालते हैं तो वो डिसॉल्व हो जाता है, और एच पॉजिटिव और सी एल नेगेटिव आयंस ये पानी के अंदर जनरेट हो जाते होते हैं। ये जो एच पॉजिटिव आयंस जनरेट हो जाते होते हैं ना, उसी की वजह से हाइड्रोक्लोरिक एसिड का इतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग एसिडिक नेचर होता है जब उसे पानी के अंदर डिसॉल्व कर देते हैं। वाटर के अंदर जब आप ऑयल को डालोगे, वाटर के अंदर जब आपने एच सी एल को डाला था तो वाटर मॉलिक्यूल्स ने चारों तरफ से इसको घेर लिया था ना, उसके बाद फोर्सेस लगानी स्टार्ट कर दी थी, ये इस तरफ और इस तरफ खींचना शुरू कर दिया था। अगर आप किसी ऑयल के मॉलिक्यूल को वाटर में डालोगे तब वाटर के जो मॉलिक्यूल्स है ना वो ऑयल के मॉलिक्यूल्स के चारों तरफ ऐसे आके नहीं चिपकते, क्योंकि जो ऑयल होता है वो नॉन पोलर होता है, मतलब उसके ऊपर ऐसे चार्जेस प्रेजेंट नहीं होते, जिसकी वजह से वाटर के मॉलिक्यूल्स उसके ऊपर ना ऐसे ऑयल के मॉलिक्यूल के ऊपर खिंचाव डाल के उसको अलग अलग नहीं कर पाते होते हैं, इसलिए जो ऑयल है वो वाटर के अंदर डिसॉल्व नहीं होता, वो अलग सेपरेट लेयर बना के रहता होता है। क्लियर हो गया? पोलर लिक्विड्स के अंदर दूसरे पोलर लिक्विड्स ही डिसॉल्व हो पाते होते हैं, पोलर लिक्विड्स के अंदर नॉन पोलर लिक्विड्स डिसॉल्व नहीं हो पाते होते। जो HCl है वो भी पोलर है, जो वाटर है वो भी पोलर है, तभी ये आपस में एक दूसरे के अंदर डिसॉल्व हो जाएंगे। लेकिन जो ऑयल है उसके मॉलिक्यूल्स पोलर नहीं होते, उनके ऊपर चार्जेस नहीं होते, जिसकी वजह से ऑयल के मॉलिक्यूल को अगर पानी में डालेंगे ना तो पानी के मॉलिक्यूल्स जैसे यहाँ पे घेर लिया था ना इसको, फिर ऐसे ऐसे फोर्सेस लगा के अलग कर दिया था, वैसे ऑयल के पार्टिकल्स को वो अलग नहीं कर पाएंगे। इसलिए ऑयल और वाटर आपस में एक दूसरे के अंदर मिक्स नहीं होते होते हैं।